अभी के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि जो मैट्रिक और इंटर बोर्ड परिछा 2022 के लिए जो बिहार बोर्ड ने डमी एड्मिट काड जारी किया है तो इस डमी एड्मिट काड की क्या ऊपी होगी ताहर ताथ कि यह आने वाले आपके जीवन में कहां-कहां पर एक काम आएगा ताकि इसको अगर आप समझ लेंगे तो यह कैसे डाउनलोड होगा, इसको क्या करना है, क्यूं आया है, क्या इसको प्राप्त करना बिल्कुल जरूरी है यह सभी बातों का जबाब आप खुद से देने की स्थिती में रहेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं कि डमी एड्मिट काड क्या होता है, तो देखिए क्या होता है, कि जैसे आपका रजी स्टेशन काड आया, वह ऐसे ही आपका कुछ दिनों बाद एड्मिट काड आएगा और admit card में क्या रहेगा तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं सभी चीज बिल्कुल ऐसे ही रहेगा तो यहाँ पे आपका roll number और यहाँ पे परिक्षा का केंदर अर्थाथ कि आपका roll number कितना है और आपका exam center कहाँ पे भेजा गया है और यहाँ पे जो यह बिसाय देख रहा है इसके नीचे यहाँ पे आपका परिक्षा का routine रहेगा कि आपका किस दिन कौन सा subject का परिक्षा है वो रहता है आपके जो original admit card आएगा उसमें यह है dummy admit card तो इसको अब क्यों जारी किया गया तो इसको जारी करने का एक ही उदेश है dummy admit card का कहीं पे कोई भी महत्व नहीं है सिर्फ इसको आपको download करके देख लेना है कि हाँ इसमें आपका नाम माता पिता के नाम college यह आपका registration number रॉल कोड लिंग यहाँ रेगूलर है यहाँ आप दिव्यांक कोटी के हाई की नहीं आप यह सभी विशाय लिये है की नहीं यह सभी चीज आपका photo है की नहीं signature है की नहीं यह सभी चीज सिंपल सा आपको मिलान कर लेना है बस इसी के लिए यह आया है और ज्यादा इसका कोई भी उपयोगता नहीं है देखें यहाँ असपस रूप से संभाल कर रखने की कोई आउसकता नहीं अगर इसको आप डाउन्लोड कर पा रहे हैं आपने स्कूल कॉले से जाकर पराप्त कर ले रहे हैं और यह जो जानकारी दिया गया है यह सभी जानकारी यह विशाय फोटो आपका है सीगनेचर आपका है सभी आपके बारे में सही से लिखाए गया है सभी बिशाय सही है तब इसका आपके लिए कोई यूप योगता नहीं है इसको आप रखे या न रखे इसे कोई परभाव नहीं पढ़ रहा है किसी भी तरह के आप मैय टरी के चातर है तो किसी भी तरह के इसमें तरूटी दिखाए दिरा आये तब क्या करना है कि उसशातर का लिंग यहां पर email के पर इसको काट के यहां पर लिखाएगा mail और उसके बाद जाकर अपने स्कूल कॉलेज के यहां पर दसकत और मुहर कराएगा और इसका एक फोटो एस्टर करा के अपने पास उसको रखना जरूरी है ताकि वो बताएगा कि मैंने सुधार करा लिया अगर एड्मिट कार्ड में कोई दिकत होता है तो और यह जामा कर देना है स्कूल कॉलेज में उमीद करता हूँ आप समझेंगे कि यह डमी एड्मिट कार्ड है इसका सिर्फ इतना ही महत्तो है कि आपको अपना जानकारी मिला लेना है ताकि आपका ओरिजिनल एड्मिट कार्ड आए तो उसमें कोई भी गलती नहीं रहे अभी तक हम लोगों ने डमी एड्मिट कार्ड के कि आपको सर्च कर देना है जैसे ही आप सर्च करेंगे कुछ इस तरह आपके सामने सर्च रिजल्ट आएगा और जहां पे आपको दिखाई देगा earcarrier.in यहाँ पे देख लिजिए सिंपल सा इस वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है आपको earcarrier.in वेबसाइट जैसे ही आप खोलेंगे यहाँ पे सबसे उपर आपको dummy admit card का post दिखाई देगा इस post को आपको open करना है इसको जैसे ही आप open करेंगे आपके सामने कुछी तरह page open होगा यही पे आपको नीचे की तरह पे scroll down करना है आप लिंक भी दिया गया है अब प्रसन है कि यह लिंक कब से काम करेगा तो देखिए लिंक काम नहीं करने के दो-तीन वज़ा है सबसे पहला वज़ा क्या है कि एक तो 25 अक्टूबर तक अभी टाइम है तो बियार विद्धाला परिक्षा समयती अभी लिंक स्टूडेंट के लिए एक टीम नहीं किया है और दूसरा कि यह 25 अक्टूबर से ऐसा possibility है कि आगे भी date बढ़ेगा तो यह सब देखते हुए कुछ सभी छुटी चल रहा है तो सर्वर कुछ डाउन चल रहा है तो इसको आपको चिंता नहीं लेना है में 25 अक्टूबर तक data मैंने बता दिया कि dummy admit card करकर सिर्फ इतना ही महतो है तो उसको डाउनलोड करके आपको देख लेना है कि इसमें सभी जानकारी जो दिया गया है वहाँ हो मेरा है और यह सभी बिसा है signature photo जो भी जानकारी हो सब सही है अगर सही है तो वहीं पे उस dummy admit card की उपयोगिता समाप्थ हो जाता है अगर गलत है तब उसकी उपयोगिता बचेगा कि उसमें आप दसकत मुहर कराएंगे उसको जमा करेंगे इस्कूल कॉलेज में अगर सही है तो उसको कहीं जमा करने की आउसकता नहीं है तो आपको थोड़ा सा और प्रेसेंस बना कर वेट करना है और देखिए हाँ पे दो तरीका आप मने बताया पहला बियार भी देला परकिस समीति कि आप बता रहा है कि एक तो वहाँ पे लिंक मिला उस लिंक से भी एक्टिव होगा तो आप डाउनलोड कर सकते हैं दूसरा आपको डाउनलोड करके यहां पर देखिए हैं जैसे अपडेट कर रहा है जैसे यहां पर मरवारी कॉलेज दरभांगा का अपडेट किया गया है आल्ट साइंस कमर्स सभी चीज़ का इस तरह अगर आपको इसकुल कॉलेज का कोई वेब साइट होगा जैसे माल लिजे को परसान नहीं होना क्योंकि 25 अक्टूबर तक डेट है इसकुल कॉलेज से भी पराप्त कर सकते हैं यह आपके इसकुल कॉलेज का कोई ऑफीसियल वेब साइट है तो वहां पर भी जैसे मैंने बताया ऐसे अपडेट किया गया है तो यहां से जाकर अपने इसकुल कॉलेज जैसे ही कि सभी कॉलेज का यहां पर अपडेट होगा यहां पर सभी जानकारी नीचे अपडेट दिया जाएगा यहां से भी आके आप किलिक करके डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर जो यह लिंक दिया गया इस लिंक पर आपको भीजिट करना है क्योंकि लिंक कभी भी ओपन हो सकता है जैसे ही लिंक ओपन होगा उसकी जनकारी हम आपको देंगे तब तक तक के लिए आप भी AR Career.18 पर आका ऐसे चेक कर सकते हैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद